जय श्री राम दोस्तों। <clears throat> कहाँ से शुरू करें, सबसे पहले शुरू कहाँ से करें समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि डेटा कुछ और बन गया है, मार्केट कुछ और बन गया है, चीजें कुछ और बन गई हैं और अब तो ऐसा लग रहा है कि अपने ही धोखा दे रहे हैं। क्योंकि एक एक करके बात करते हैं, थोड़ा वीडियो बड़ा होगा तो संभाल लीजिएगा। कल देखिए, कल का दिन काफी इंपॉर्टेंट डे होने वाला है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि बेसिकली क्या होता है, मैंने जो पैटर्न ऑब्जर्व किया है वो ये ऑब्जर्व किया है कि मंडे के दिन मार्केट बेसिकली बहुत सारे लोगों को ट्रैप में फंसाता है एंड then Tuesday को एक रियल मूव देता है जो कि अगले हफ्ते तक या अगले कुछ दिनों तक चलता है। अब मजेदार बात क्या है, मजेदार बात यह है कि आज मोटा पैसा हम लोगों ने बनाया, उसकी ऑलरेडी वीडियो मैंने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दी है। लगभग लगभग साढ़े चार से पांच लाख रुपए के आसपास का प्रॉफिट हुआ है, वो आप लोगों ने देखा होगा। और कल की एनालिसिस के सेम बेसिस पर हमने वहां पर ट्रेड लिया। मैं देखिए कोई ग्लोरीफाई या एम्पलीफाई नहीं कर रहा हूं कि आप मेरा रोज वीडियो देखो या नहीं देखो, मैं कोई प्रूवन स्ट्रेटजी नहीं देता हूं। मैं मानता हूं कि मेरी जो लर्निंग है वो आपको पता हो तो आप भी पैसा बनाओगे। Now the thing is कि आज मैंने यहां से एक पुट पकड़ा था बैंकेक्स का और मैंने यहां पर बेचा। मतलब आज मेरे को अपने एनालिसिस पर इतनी खुशी हो रही है कि मैं क्या ही बोलूं। जनरली होता है मार्केट हर दिन काम करता है, लेकिन छोटे पॉइंट पे मैं निकल जाता हूं। लेकिन आज मैंने एक चीज सीखी, वो चीज क्या सीखी कि बेसिकली मैं 20 लाख, 10 लाख, 15 लाख का कैपिटल इन्फ्यूज करता हूं किसी एक ट्रेड के पीछे, मैक्सिमम 20 लाख, 15 लाख, 10 लाख, 8 लाख, 9 लाख। लेकिन आज मैंने दोस्तों मात्र बयासी हजार रुपए इन्फ्यूज किया था और बयासी हजार का मैंने दो लाख पैंतालीस हजार रुपए बनाए। तो एक छोटा सा पॉइंट मुझे आप लोगों को देना है, अगर एग्री कर रहे हो तो बताओ कमेंट में। छोटे कैपिटल के साथ पोजीशन मैनेज करना और बड़ी प्रॉफिट की उम्मीद रखना बहुत आराम से हो जाता है। जैसा आप लोग देखे ही होंगे, मैंने दिखाया था, चलिए एक बार मैं फिर से आपको दिखा देता हूं। यही हमारा ऑफिशियल Telegram है। आप लोग जिस भी फालतू Telegram या स्कैम में फंसते हो उसमें आपकी गलती है। हम कोई पीएमएस, किसी तरीके की एडवाइजरी, कॉल टिप्स वाला धंधा नहीं करते हैं। हमारा सिंपल ये Telegram है। अभी देखोगे तो ये रहा हमारा वो स्क्रीनशॉट जो हमने आपको अभी दिया। अभी मेरी कुछ रनिंग पोजीशन क्रूड ऑयल में चल रही है, मैं उसको डिस्क्लोज नहीं कर सकता क्योंकि वो फिर एक कॉल टिप्स के रूप में आ जाता है। ये बैंकेक्स की पोजीशन थी, 900 क्वांटिटी बानवे रुपए पे मैं लिया था और तीन सौ अड़सठ पे बेचा था। ठीक है, अब बहुत सारे लोग जो क्रूड वाला स्ट्रेटजी देखते हैं या क्रूड वाले ग्रुप में नहीं है, तो देखो सिंपल सा बात है, कोई स्कैम में मत फंसना। सिंपल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने बहुत सारे अकाउंट ओपनिंग के लिंक दिए हुए हैं, अकाउंट ओपन करो, क्रूड में लगाए हैं और ऑलरेडी दस हजार रुपए का मेरा पास प्रॉफिट चल रहा है। तो होता रहता है इस तरीके की चीजें। अगर आपको जुड़ने का मन हो तो बता दीजिएगा, लिंक सारे हैं, जो लोग भी हैं आप एलाइस ब्लू, धन, एंजल, किसी के साथ भी आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि कल की स्ट्रेटजी क्या होगी। आज आपने देखा कि कैसे मार्केट ने यहां पर काम किया। अब मैं जो बात बोला हूं उसको मैं रिपीट करता हूं कि आज ना अपने ही धोखा दिए हैं।
अब आप देखो यहाँ पर मार्केट के अंदर जो आज का कैश स्टेटस है वो क्या है। कैश स्टेटस में अगर आप देखोगे तो एफ I I ने भी 126 करोड़ रुपए की खरीदारी की है और डी I I ने भी 1711 करोड़ की खरीदारी की है। मतलब ये दोनों बेचारे मिल के खरीदे हैं, लेकिन ये खरीदे किसमें है? ये खरीदे हैं स्टॉक में, ध्यान दीजिएगा। और अगर आप देखोगे तो मुझे लगता है कि एक दो लोग को छोड़ दूँ तो पोर्टफोलियो सबका कम से कम तीन परसेंट से डाउन होगा। आप बताओ आपका पोर्टफोलियो कितना परसेंट से डाउन है, कमेंट में बताना। तीन से चार परसेंट पोर्टफोलियो मेरा भी डाउन है और मुझे लगता है कि अमोंग ऑल आप लोग का भी तीन से चार परसेंट का डाउनग्रेड हुआ होगा, क्योंकि जितने भी पीएससी हैं या जितने भी पीएसयू हैं या जितने भी ऐसे स्मॉल कैप या आप कह लो कि जो माइक्रो कैप स्टॉक्स है वो सब में एक अच्छी खासी सेलिंग आई है। अब यहाँ तक तो चीजें हो गई, अब कुछ न्यूज सुनते जाओ। पहली न्यूज ये है कि मॉर्गन स्टैनली इंटरनेशनल मार्केट, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, कल कितने का है, हाँ एमएससीआई क्या करने वाला है, डॉलर वन बिलियन का कल इन्वेस्ट करेगा इंडिया के अंदर, यानी स्टॉक खरीदेगा। अब मे बी मार्केट कल आपको थोड़ा सा वोलेटाइल दोपहर के बाद या दोपहर तक देखने को मिल सकता है। दूसरा जो न्यूज यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है जैन मंथ का CPI data, consumer price index कितना आ रहा है, वो आ रहा है 5.1 परसेंट। अगर हम दिसंबर में बात करें तो यही था हमारे पास 5.69 परसेंट, यानी जो सीपीआई डेटा आया हुआ है वो गुड आया हुआ है। इकोनॉमिस्ट यही प्रेडिक्ट कर रहे थे और आरबीआई का जो बैंड लिमिट है उसके ऊपर खरा उतरा है सीपीआई डेटा। सीपीआई डेटा सबसे इंपॉर्टेंट देखना होगा फेब महीने का कि फरवरी महीने का क्या होता है। हालाँकि अगर हम सीपीआई डेटा और इस न्यूज को कंसीडर करें तो कल मार्केट के अंदर थोड़ा सा वॉलेटिलिटी दिख सकती है। वॉलेटिलिटी क्यों दिखेगी, आइए उसके लिए कुछ डेटा का उपयोग करते हैं। सबसे पहला डेटा हमें क्या बताता है कि जमकर आज मार्केट के अंदर ट्रैपिंग हुई है, रिटेल बेचारे फुल्ली बुलिश हो गए हैं कल के लिए, एफ I I pro जो है फुल्ली शॉर्ट पोजीशन बनाए हैं, लेकिन वही चीजें एफ I I ने क्या किया है, लॉन्ग एड किया है स्टॉक में, यानी स्टॉक इन्होंने खरीदा है। तो अगर मान लो मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ठीक है, या गैप अप ओपन होता है, ठीक, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस एरिया के आसपास सेलिंग करना सही रहेगा। और यदि मार्केट कल के दिन 200 से 300 पॉइंट का गैप डाउन ओपनिंग दे देता है, ठीक है, गैप डाउन ओपनिंग 200 से 300 पॉइंट banknifty और 70 प्लस निफ्टी, तो मुझे लगता है कि यहाँ से मार्केट के अंदर लॉन्ग जाना सही रहेगा, क्योंकि वहाँ पर फिर प्रॉफिट बुकिंग या शॉर्ट कवरिंग आएगी। ठीक है, ये डिटेल्ड व्यू है। अब कैसे इसको एनालाइज करना है, आओ एक एक चीज को चार्ट पर देख लेते हैं।
तो अगर हम डे वाइज चार्ट को यहाँ पर एनालाइज करते हैं तो जैसा कल का मैंने टारगेट बताया था, सेम टारगेट मार्केट ने अचीव कर लिया, बल्कि उससे ज्यादा ही मार्केट अचीव किया है, उसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, मार्केट का अगर आप लो देखोगे तो चौवालीस छह सौ तक है, हमने तो बहुत कम टारगेट बताया था, उससे ज्यादा हो गया। तो अब कल के दिन क्या है कि मार्केट के अंदर अगर मान लो कि मार्केट कल चौवालीस छह सौ के नीचे खुलता है तो, तो इमीडिएट सपोर्ट मार्केट के अंदर चौवालीस दो सौ और चौवालीस हजार तीन सौ का ये जो बैंड है ये इमीडिएट सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो वही मैंने आपको पहले भी बता दिया कि अगर मान लो मार्केट कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी भी है, ठीक है, तो अगर मान लो हमारा मार्केट कुछ इस तरीके से ओपन हो कि 300 से 400 पॉइंट मार्केट मान लो गैप डाउन ओपन हो गया इन केस, ठीक है, तो हम क्या प्लान करेंगे पता है? हम प्लान करेंगे यहां से लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करने की। और अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो हम भी यहां से क्या करेंगे, सेलिंग पोजीशन की थोड़ी एक्सपेक्टेशन रखेंगे रेजिस्टेंस के पास। और अगर गैप अप होता है तो अगर गैप अप छोटा होता है, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट केवल गैप अप होता है, तो यहां से भी हम सेलिंग पोजीशन को ही कंटिन्यू रखेंगे। अब एक एक चीज को समझ लेते हैं कि कितने पे रखना है, क्या करना है, उसको देखो, थोड़ा सा आपको मजा आएगा। तो सिंपल है, यहां पर हम आज का पूरा का पूरा दिन उठा लेते हैं। ये हमारा 12 तारीख है, सिंपल सी बात है, 12 को हम सिंपल यहां लगा दिए और पैंतालीस दो सौ से लेके पैंतालीस तीन सौ ये हमारा बैंड आ गया। और एक स्विंग ये कंसीडर मैं अगर कर लेता हूं तो ये मेरे पास है 0.5 का लेवल, ठीक है, और this is one, zero point eight six and zero point seven nine, this is zero point seven nine, इसको और 0.5 ये रहा मेरा, ठीक है। तो लेट it be red और बाकी सब सही है। तो ओके, तो कल का दिन देखिए थोड़ा चॉपी रहेगा, थोड़ा सा किलिंग नेचर का रहेगा, मतलब स्टॉप लॉस हंट ज्यादा करेगा कल के दिन। आप क्या देख सकते हो कल के दिन कि मार्केट के अंदर इस पर्टिकुलर जोन पर मार्केट काम करते हुए दिखेगा। तो मेरा प्लान क्या रहेगा मैं आपको सिंपल से समझाता हूं, then वही प्लान आप भी प्लान आउट करना। देखो <clears throat> मार्केट के अंदर मैं पैंतालीस एक सौ तक, forty five thousand eight, one hundred तक तो मैं बियरिश रहूंगा। अगर कब बियरिश रहूंगा, ध्यान से ये चीज आप लोग सुन लेना, पैंतालीस एक सौ के आसपास मार्केट का रेजिस्टिव एरिया है, ठीक है, प्रीवियस सपोर्ट और आज का स्विंग ब्रेक। पैंतालीस एक सौ जो लेवल है forty five thousand one hundred पे हम या तो गैप अप इसके पास हो, या तो फ्लैट खुल के थोड़ा मार्केट ऊपर जाए, या तो मार्केट क्या करे यहीं पर कहीं खुले, पैंतालीस एक सौ को क्रॉस ना कर पाए और मार्केट यहां पर निगेटिविटी शो करे।
तब मैं यहाँ पर बियरिश पोजीशन बनाऊँगा। अब कोई कल के दिन मिलेगा मुझे और कहेगा कि भैया पैंतालीस एक सौ चौहत्तर के ऊपर गैप अप हो गया है और मैं बियरिश हो गया तो काम नहीं होगा। 45,174 is deciding level. सीधी बात, नो बकवास। पैंतालीस एक सौ चौहत्तर के ऊपर सब हरा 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 हरा, और पैंतालीस हजार एक सौ के नीचे, पैंतालीस हजार एक सौ के नीचे सब लाल लाल लाल। मतलब समझा देता हूँ मैं फिर से, यदि मार्केट पैंतालीस एक सौ चौहत्तर को क्रॉस नहीं कर पाता है कल के दिन, तो आपको सिंपल सा है कि या तो चौवालीस हजार पाँच सौ से रिकवरी देखने को मिलेगी या चौवालीस हजार तीन सौ से। ध्यान से सुन लीजिएगा, पैंतालीस forty five thousand one seventy four के ऊपर सब हरा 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 दिखेगा आपको। अगर पैंतालीस एक सौ चौहत्तर के या पैंतालीस एक सौ के नीचे मार्केट रहता है तो समझ जाइए कि अगली रिकवरी चौवालीस पाँच सौ के आसपास से आ सकती है या चौवालीस तीन सौ के आसपास से आ सकती है। बस इससे ज्यादा सिंपल स्टडी मैं आपको नहीं दे सकता। बहुत सारे लोग सीधे मार्केट में कूदते हैं, कूदना नहीं है मार्केट में, ध्यान से समझना, जो एक एक बात मैं आपको कन्वे कर रहा हूं उसको समझने की कोशिश करिए। बहुत सारे लोग का गैप डाउन होगा बहुत बड़ा, सोचेंगे अरे यार ये तो पैंतालीस एक सौ चौहत्तर के नीचे हम और सेल करें। नहीं, आप ये समझो कि ग्रेविटी नहीं है ना मार्केट के अंदर और सेलिंग का, तो फटाक से बाइंग आ जाएगी। तो अब जो मार्केट का निचला स्तर है वो स्तर सपोर्ट स्तर है, यानी सपोर्ट लेवल पर मार्केट है, बहुत बिकौली हो गई। यदि 200-300 पॉइंट कल मार्केट नीचे मिलता है और चौवालीस दो सौ तीस के ऊपर है मार्केट, तो प्लान करना यहां पर अग्रेसिव बाइंग का, ना कि सेलिंग का। समझ गए? यहां इस जोन में सेलिंग पॉसिबल है। मैं एक बार जोन बना दे रहा हूं, ये देखो आप लोग, ठीक है, ताकि आप लोग फंसो ना मार्केट में। ये जोन है सेलिंग का, this is the zone of selling. ये जोन है हल्के सेलिंग का, लोअर सेलिंग, ठीक है, लो सेलिंग। और भाई गलती से भी ये जोन के अंदर कॉशियस सेलिंग, सेलिंग तो है लेकिन मैं थोड़ा सा ना इस लेवल को फिर से डिनोट कर रहा हूं, वेट। ये है ताबड़तोड़ सेलिंग यानी गुड सेलिंग, ये है लोअर सेलिंग, कम सेलिंग का। ये जो जोन आपके पास दिख रहा है ये है कॉशियस सेलिंग, मतलब सेलिंग करना है लेकिन बहुत आराम से। ये जो जोन है no selling only buying, OB, ठीक है। So this is the level, ये एक नई एनालिसिस है, ठीक है, इसी के लिए कमेंट कर देना यार, मोटिवेट हो जाएँगे अपन। बाकी चलिए, हाँ, अकाउंट ओपनिंग वाला जो हमने ऑफर आपके लिए चलाया है बहुत लिमिटेड है, ठीक है। अगर आपके पास पहले से अकाउंट ओपनिंग है तो कोई मान्य नहीं है, आप न्यू अकाउंट ओपनिंग चाहे जिसके अंदर कर लो, एंजल के अंदर कर लो, एलआईसी के अंदर कर लो, धन के अंदर कर लो। धन ज्यादा बेटर रहता है कमोडिटीज के लिए, सो मैं प्रेफर करूँगा धन में करो, एक एफ एन ओ ट्रेड मारो और यहां पर अपना अकाउंट है श्री राम।